Again good morning friends, कैसे हैं आप सभी? चलिए एक बार फिर से मॉर्निंग क्लासेस में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। भाषा एवं संस्कृति B.A 1st year, सिर्फ बीए ही नहीं, मैं बार बार रिपीट करता हूं, बीए, बीएससी, बीकॉम, बीबीए और बीए एलएलबी, जिनके सिलेबस में भी भाषा एवं संस्कृति के अंतर्गत सामान्य हिंदी में ये वाला पार्ट है, वो सभी अपने सिलेबस इस सीरीज के माध्यम से कवर कर सकते हैं। दोस्तों आज के सेशन में हम बात करेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा रचित एक उत्साह निबंध पर। जी हाँ, उत्साह निबंध को हम पूरे विस्तार से एक बार समझेंगे, अच्छे से एनालाइज करेंगे और एनालाइज करने के बाद ही दोस्तों हम इसके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को लगाएंगे। और सिर्फ वस्तुनिष्ठ प्रश्न ही क्यों, लघु या दीर्घ प्रकृति के प्रश्न उत्तर क्यों नहीं, क्योंकि आप लोगों की ही कमेंट थी, मैं तो उसी बेस पर चल रहा था। पहले हम इस पूरे टॉपिक को समझते थे, उसके बाद दीर्घ प्रकृति के प्रश्न उत्तर एनालाइज करते थे। लेकिन आप लोग कमेंट थी कि सर एग्जाम में सिर्फ दीर्घ जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर ही आते हैं, एमसीक्यू फॉर्मेट वाले क्वेश्चन आंसर आते हैं, इसलिए डायरेक्ट आप उसको ही डिस्कस करवाइए। तो हमारे लिए तो ये और भी ज्यादा आसान हो गया है ना, क्योंकि पहले हम स्टोरी एनालाइज करते थे, उसके बाद में अगला सेशन होता था जिसमें हम दीर्घ प्रकृति के प्रश्नोत्तर डिस्कस करते थे और थर्ड टॉपिक में जाकर के हम वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को लेकर आते थे। लेकिन अब आपके लिए इतना आसान हो चुका है कि लगभग 10 से 15 मिनट में इसके पूरे स्टोरी को समझ लेते हैं, उसके बाद में 15 मिनट में आपका ये प्रश्नोत्तर वाली सीरीज भी कंप्लीट हो जाती है। इस प्रकार से लेकर के आधे घंटे में पूरा आपका सेशन ही कंप्लीट हो जाता है, मतलब एक चैप्टर आधे घंटे का मात्र, है ना। तो हालांकि टॉपिक में भी हम इतना फोकस करेंगे, इतना पूरा जितना भी हमारी क्षमता होगी आपकी मेरी, है ना, मेरी समझाने की और आपकी समझने की पूरी क्षमता का निर्वहन करेंगे, पूरी क्षमता लगाएंगे ताकि एक एक बात हमको समझ आ जाए। और स्टोरी में आपको स्टार्टिंग में ही बता दूं, प्रश्नोत्तरों के अंतर्गत देखिए, अगर आपने ये स्टोरी अच्छे से समझ ली तो मैं दावे से क्या बोलूं यार, आप जब क्वेश्चन आंसर लगाएंगे तो आप स्वयं से देख पाएंगे, खुद देख पाएंगे कि प्रश्नोत्तर में आप एक भी जगह नहीं अटकेंगे। मेरा ऑप्शन बताने से पहले प्रश्न को पढ़ते ही आप फट से आंसर को टिक मारेंगे, प्रश्न को देखते ही टिक मारेंगे। लेकिन उसके लिए जरूरत क्या है, इस निबंध को अच्छे से समझना। आइए शुरुआत करते हैं उत्साह निबंध की। जैसा कि नाम है उत्साह, तो शुक्ल जी ने इस उत्साह वाले निबंध के अंतर्गत उन्होंने बताया है कि प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो अच्छे कार्य करे या बुरे कार्य करे, उस प्रत्येक कार्य के पीछे एक उत्साह जरूर होता है। प्रत्येक व्यक्ति में एक उत्साह जरूर होता है। प्रत्येक कार्य आज हम अपने जीवन में बिना उत्साह के संभव नहीं है कि कोई भी कार्य कर पाए।
एक ना किसी कोई ना कोई उत्साह जरूर होता है। जैसे कि आज मैं आप लोगों को टीच टीच कर पा रहा हूं, पढ़ा पा रहा हूं, क्योंकि एक पढ़ाने का मेरे अंदर उत्साह है, क्योंकि मेरा एक एम है, एक लक्ष्य है। उसी तरीके से आपका भी एक लक्ष्य है, जिस लक्ष्य ने ही आपको प्रेरित किया है, है ना। तो उस लक्ष्य के पीछे आपका एक उत्साह छुपा हुआ है और उत्साह, उसी उत्साह के कारण आप ये मेहनत कर रहे हैं, कड़ी मेहनत कर रहे हैं, जिससे कि आपको परिणाम पीछे मिलेगा, है ना। तो एक उत्साह आज मेहनत करने का, दूसरा उत्साह जब आपको परिणाम मिलेगा तो फल वाला उत्साह होगा, है ना। वो जब दोनों एक साथ मिल जाएंगे तो मेहनत और परिणाम दोनों का उत्साह एक मिश्रित रूप में भी देखने को मिलेगा। तो इसके विभिन्न प्रकारों पर भी, मतलब कुल मिलाकर के इस उत्साह वाले निबंध को हम प्रत्येक पक्ष, इसका प्रत्येक पक्ष, इसका प्रत्येक पहलू टच करेंगे, है ना। प्रत्येक पहलू को स्पर्श करते हुए इस निबंध को भली भांति रूप से समझने का प्रयास करेंगे। आइए आगे बढ़े सेशन में, उससे पहले एक छोटी सी बात जो नए दोस्त हैं मेरे वो जान ले कि इसी प्लेटफॉर्म पर, यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर ही हमारे द्वारा बीए के ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट आप लोगों के लिए लेकर मैं आ रहा हूं। कुछ सब्जेक्ट इनमें से कंप्लीट भी कर दिए गए हैं, जैसा आप ये देख पा रहे हैं ना, इनमें से लगभग सभी सब्जेक्ट कंप्लीट हो चुके हैं इसी प्लेटफॉर्म पर। तो एक बार प्लेलिस्ट में जाइएगा, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको हमारे द्वारा पढ़ाए जा रहे सभी सब्जेक्ट आसानी से देखने को मिल जाएंगे। जो सब्जेक्ट आपका है या जो सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहते हैं पूरे क्रम अनुसार वो आपको प्लेलिस्ट में ही मिल जाएंगे। हमारा कोई भी सेशन हाइड नहीं है, छुपा हुआ नहीं है, ओपन प्लेटफॉर्म पर है और ओपन अर्थात की पब्लिक वाली ही ये प्लेलिस्ट है, जिसे कोई भी आसानी से प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकता है। लेकिन फिर भी जो नए स्टूडेंट हैं जिनको नहीं आता प्लेलिस्ट में जाना, उनके लिए भी मेरे पास ऑप्शन है। उन दोस्तों के को थोड़ा सा रुकना पड़ेगा, अभी जैसे सेशन एंड होगा मैं बताऊंगा आप लोगों को कि आप हमारे साथ में जुड़ करके किस तरह से हमारे साथ स्टडी कर सकते हैं। आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं, बढ़ते हैं अपने सेशन में। थोड़ी सी एक नजर इस पर भी डाल लीजिए। सेकंड इकाई अर्थात की यूनिट सेकंड हमारी अभी चल रही है सामान्य हिंदी वाले में इस सेशन में, जिसका आज हम जिसका दोस्तों आज हम सेकंड टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें हम बात कर रहे हैं उत्साह की, जो कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के द्वारा रचित है। और इस पूरे टॉपिक में हमें इनका परिचय पर भी बात करनी है और भावमूलक इस निबंध पर भी बात, बात करनी है। भावमूलक निबंध क्यों? क्योंकि इसमें हमारी भावनाएं छुपी हुई होती है। ये एक ऐसा निबंध है जो पूरी भावनाओं पर आधारित है, इसी कारण से इसको भावमूलक निबंध की संज्ञा दी गई है। आइए तो भी समझते हैं कि ये निबंध एक्चुअल में हमसे कहना क्या चाहता है या शुक्ल जी ने ये निबंध क्यों लिखा है या किस पर आधारित होकर के लिखा है। दोस्तों इसको पढ़ने का एक सिंपल सा फॉर्मूला यही है कि हम इसको पढ़ते जाएंगे और समझते जाएंगे, कोई डिफिकल्टीज नहीं है, कुछ भी नहीं है। पुस्तक से पढ़ने में हो सकता कई डिफिकल्टीज आए, लेकिन यहां मैं आपको पढ़ के भी सुनाऊंगा और साथ साथ उसको एक्सप्लेन करते भी चलूंगा, है ना, जिससे कि आपको इसका प्रत्येक जो की पॉइंट होगा ना वो आपके मस्तिष्क में फिट होता चला जाएगा। और जब इसी के क्वेश्चन आंसर हम लगाएंगे तो एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जिसका आंसर आप लोग दे नहीं पाओ।
लेकिन आवश्यकता क्या है उसके लिए कि निरंतर रूप से इसी प्रकार बने रहना, पूरे फोकस के साथ में। बस छोटा सा सेशन है, उसको देख लीजिए। आइए शुरुआत करते हैं। मानव हृदय में दुख और आनंद, ध्यान दीजिएगा, मानव के हृदय में दुख और आनंद दो ही भाव प्रमुख रूप से पाए गए हैं। या ऐसे समझिए कि प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक मनुष्य के अंदर सिर्फ दो ही प्रकार के भाव होते हैं। कौन कौन से? एक दुख का होता है और एक आनंद का होता है, जिसे हम कहते हैं ना, एक सुख वाला पहलू होता है और एक दुख वाला पहलू होता है। तो प्रत्येक जीवन में, प्रत्येक मानव के जीवन में सुख और दुख दो पहलू अवश्य होते हैं, है ना। तो सुख और देखिए, अब यहां पर सुख और भय, सुख और भय का संबंध, सुख और भय का संबंध जिस प्रकार का संबंध होता है, उसी तरह का संबंध यहां पर आनंद और उत्साह के बीच में पाया जाता है। अर्थात ये कि भय के जाने के बाद इंसान को जिस प्रकार का सुख प्राप्त होता है, उसी तरह से, उसी तरह से उत्साह से किए उत्साह, उत्साह कहां से पनपता है, उत्साह कहां से आएगा? आनंद से आएगा। जब कोई कार्य करने के पीछे उसका एक आनंद छुपा हो, तो उस वो आनंद उस व्यक्ति में वो कार्य करने के लिए उत्साह को उत्पन्न करेगा, है ना। तो यहां पर शुक्ल जी के द्वारा यही कहा जा रहा है कि जिस प्रकार का संबंध सुख और भय में होता है, डर में होता है, उसी प्रकार का एक संबंध आनंद और उत्साह के बीच पाया जाता है, है ना। दुख के भय से हम दुखी हो जाते हैं, जब दुख होता है तो दुख से हम क्या होते हैं, दुखी हो जाते हैं, और इसी कारण उससे बचना चाहते हैं, दुख से बचना चाहते हैं। अर्थात किसी भी कार्य को करने के लिए जो स्फूर्ति, देखिए ध्यान दीजिएगा, किसी भी कार्य को करने के लिए जो स्फूर्ति हमारे हृदय में उत्पन्न होती है, हमारे अंदर उत्पन्न होती है, हम उसे ही उत्साह कहते हैं, चाहे कार्य कोई सा भी हो। अब यहां शुक्ल जी ने कोई सकारात्मक कार्य नहीं कहा कि सिर्फ अच्छा कार्य करने के लिए ही हमारे मन में जो है एक अनुभूति उत्पन्न होगी या उत्साह उत्पन्न होगा। नहीं, प्रत्येक मनुष्य के मन में प्रत्येक कार्य को करने के लिए जो है एक स्फूर्ति आती है, एक एनर्जी आती है, और उसी एनर्जी को हम यहां पर उत्साह का नाम दे रहे हैं। शुक्ल जी ने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि चाहे मनुष्य अच्छे कर्म करे या बुरे कर्म करे, प्रत्येक कर्म के पीछे उसका उत्साह छुपा होता है। उत्साह से वशीभूत होकर के ही प्रत्येक मनुष्य अपने कर्म का निर्वहन करता है। समझ आ रहा है दोस्तों यहां तक का ना, क्लियर है? आइए फिर इनके आगे की कहानी समझते हैं। इनके आगे का निबंध आचार्य शुक्ल, आचार्य शुक्ल द्वारा रचित चिंतामणि के भाग एक, ध्यान दीजिएगा, है ना। ये जो निबंध है ये कहां पर उल्लेखित है, ये उत्साह वाला निबंध कहां पर उल्लेखित है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने चिंतामणि लिखी थी और चिंतामणि के भाग एक में, भाग एक में इस निबंध का उल्लेखन किया गया है, इस निबंध का उल्लेख किया गया है।
क्लियर है? और यहीं पर इसी में चिंतामणि के भाग एक में ही शुक्ल जी ने उत्साह का अर्थ समझाया है, प्रकार और उपयोगिता के साथ ही साथ में उन्होंने उससे अर्थात कि उत्साह से होने वाले लाभ भी बताए हैं, लाभों की भी विवेचना की है। शुक्ल जी उपरोक्त निबंध में अर्थात कि इस उत्साह निबंध में यही बताने का प्रयास करते हैं कि उत्साह मनुष्य के अंदर छिपा हुआ एक ऐसा मनोविकार होता है जो साहस और आनंद के मेल से बना हुआ होता है। साहस और आनंद के मेल से अर्थात कि दोनों के आपस में जुड़ने से ये उत्साह का उत्साह उत्पन्न होता है, साहस और आनंद। क्लियर है? जब कोई व्यक्ति किसी कार्य को करने का साहस भरता है, है ना, अपनी हिम्मत दिखाता है, तो उसमें एक आनंद की उत्पत्ति होती है, एक आनंद हो, या फिर क्या ऐसा कहें कि किसी कार्य को करने में अगर उसको आनंद मिल रहा है, है ना, उसको लगता है कि ये कार्य करूंगा तो मुझे बड़ा एक आनंद प्राप्त होगा, तो उस आनंद को, उस कार्य को करने के लिए वो व्यक्ति अपने अंदर साहस उत्पन्न करेगा। और जब ये दोनों आपस में मिल जाएंगे, आनंद और साहस, तो जो है उत्साह की उत्पत्ति होगी जो कि उस कर्म को करेगा। क्लियर है? तो किसी भी कार्य को करने का साहस यदि पूर्ण आनंद के साथ किया जाए, पूर्ण आनंद के साथ कोई सा भी कार्य आप करना चाहते हैं, अगर आप उस काम को करने के लिए पूरे आनंद के साथ साथ में अगर अपना साहस जुटाओगे उस कार्य को करने का, तो वह उत्साह है। क्या है? वह उत्साह है। ध्यान दीजिएगा, जैसे आज आप जो हो सकता है आप में से कई सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो ये सोचते हैं कि हम बीए कंप्लीट करने के बाद में यूपीएससी क्रैक करेंगे या स्टेट पीसीएस का एग्जाम क्रैक करेंगे, है ना। तो आपके अंदर एक आनंद उमड़ रहा है कि मैं कैसे इसको करना है, है ना, तो जल्दी से बीए कंप्लीट हो तो मैं यूपीएससी का एग्जाम दे पाऊं, है ना। तो ये एक आप अब जब जिस दिन भी आप अपने इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए जो साहस जुटा रहे हैं, अगर ये उस कार्य में पूरे आनंद के साथ पूरा एंजॉय करते हुए अगर आप स्टडी करते हैं, पूरे आनंद के साथ अगर आप साहस जुटाते हैं यूपीएससी क्रैक करने का, तो वो साहस ही आपका उत्साह कहलाएगा कि ये इसमें अंदर यूपीएससी क्रैक करने का उत्साह है, है ना। लेकिन ध्यान दीजिएगा, केवल साहस मात्र होने से कोई मनुष्य उत्साही नहीं बनता। ध्यान दीजिएगा, सिर्फ साहस करने से कोई व्यक्ति उत्साही नहीं बनता। कर्म के मार्ग में आने वाली बाधाओं का सामना, देखिए हो सकता है कि आज आपने किसी मेरे कहने पर या किसी के भी उकसाने से, मोटिवेट कर देने से आपके अंदर एक जो है विचार विचार पनपने लगा कि क्यों ना मुझे भी यूपीएससी करना चाहिए, और आपने जो है सिलेबस इधर से जुगाड़ किया, तैयारी चालू कर दी, पढ़ने लगे, एक दो महीना आपने तैयारी की और आपको लगा कि यार ये तो बहुत डिफिकल्ट है, इतना सिलेबस कौन कवर करेगा, मैं तो नहीं कर पाऊंगा, है ना, या नहीं कर पाऊंगी, और आपने बीच में छोड़ दिया। तो आपने एक बार साहस तो जुटाया था, लेकिन क्या हुआ, आगे चल करके कुछ तकलीफें आई, तकलीफें आने के कारण आपने क्या किया, अपना कदम पीछे ले लिया उन मुसीबतों से डर कर। लेकिन अगर आपने वो कदम पीछे नहीं लिया और उस हिम्मत वहां पर फिर से आपने एक बार और हिम्मत दिखाई, अपना एक बार साहस और दिखाया, ये रियल लाइफ में होता है उस कैंडिडेट के साथ में जो यूपीएससी या स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं, क्योंकि एक समय आता है जब वो इंसान टूट जाता है, है ना, नर्वस हो जाता है कि यार पता नहीं होगा या नहीं होगा, इतनी मेहनत करना पड़ रहा है, इतना टाइम बर्बाद हो रहा है। टाइम की बर्बादी अच्छे काम करते वक्त ही महसूस होती है, है ना, बुरे काम करते वक्त टाइम की बर्बादी महसूस नहीं होती। अभी आप मोबाइल लेकर के बैठ जाइए, पढ़ रहे हैं ना, तो आपको दो मिनट का मेरा लेक्चर भी आपको ना बड़ा भारी लगेगा कि सर आप क्यों टाइम बर्बाद कर रहे हो हमारा। लेकिन अभी आप जो है ना यूट्यूब शॉर्ट खोल लीजिए, एक घंटा कब निकल जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा, वहां पर आपको आनंद आएगा, है ना। क्यों? क्योंकि उससे, उस शॉर्ट्स वीडियो से आपको कुछ प्राप्त नहीं होने वाला। लेकिन अगर यहां पर आप आधे घंटे का लेक्चर देख रहे हैं तो आपको कुछ ना कुछ यहां से सीख कर जाएंगे और वही आपको बर्डन लगता है, है ना। तो यहां पर यही कहने का प्रयास किया जा रहा है शुक्ल जी के द्वारा कि उत्साह जो है ना, केवल उत्साह, केवल जो साहस मात्र दिखाने से ही वो व्यक्ति उत्साही नहीं बनेगा, बल्कि कर्म, जब कोई व्यक्ति अपना कर्म करता है, अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर होता है, आगे बढ़ता है, तो उसके मार्ग में कई प्रकार की बाधाएं आती, कई प्रकार की बाधाओं का सामना करता है। और वो अग-, व्यक्ति अगर उन बाधाओं का सामना अपने पूरे आनंद और साहस के साथ करता जाता है, जो भी बाधाएं आती है उन बाधाओं का सामना अगर वो पूरे आनंद से और पूरे साहस के साथ करता है, तो ऐसा मनुष्य ही सच्चा उत्साही कहलाता है और वो उसकी सफलता इस दुनिया में निश्चित है, उसकी सफलता निश्चित है, वो सफल होकर रहेगा। क्यों? क्योंकि जिस आनंद और उत्साह के साथ में उसने अपना काम स्टार्ट किया था और आगे चलकर के जब कोई समस्याएं उसको आती है उसके मार्ग में, तो उन समस्याओं का सामना भी वो व्यक्ति उसी आनंद और उसी उत्साह के साथ कर रहा है, तो उस व्यक्ति का सफल होना तो तय है, उसे इस दुनिया की कोई भी ताकत हरा नहीं सकती, वो जीत कर रहेगा। तो ऐसा ही आनंद अपने कार्य के प्रति और ऐसा ही उत्साह अपने अंदर जगाइए अगर आप जीवन में कुछ करना चाहते हैं तो। ये था मेरा फ्री का ज्ञान, है ना। चलिए निबंध को आगे कंटिन्यू करते हैं। निबंध को आगे कंटिन्यू, इसकी लिंक मत टूटने देना दोस्तों ना। निबंध को कंटिन्यू करेंगे। मनुष्य के जीवन में उत्साह का होना इसलिए बहुत आवश्यक है क्योंकि उत्साह ही श्रेष्ठ कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। अगर आपके अंदर उत्साह, देखिए मैं फिर से बोल रहा हूं, निबंध के माध्यम से शुक्ल जी ने यह तो कहा है कि प्रत्येक कार्य में उत्साह और प्रत्येक व्यक्ति में उत्साह होता ही होता है, लेकिन उत्साह की भी कई कैटेगरी हो सकती है, कई कैटेगरी हो सकती है, है ना। तो ध्यान दीजिएगा कि मनुष्य के जीवन में उत्साह का होना बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि उत्साह अगर होता है तभी व्यक्ति अच्छे कर्म, अच्छे कार्य बहुत आसानी के साथ कर ले जाता है। आसानी मतलब कि वो आसानी नहीं, समस्याएं तो बहुत आएंगी, क्योंकि जितना बड़ा कार्य आप करोगे, जितना बड़ा निर्णय आप लोगे, समस्याएं भी उतनी बड़ी बड़ी बनकर के आपके सामने आएंगी। लेकिन उन समस्याओं को आप उसी उत्साह और उसी आनंद से हटा सकते हैं, है ना। जब मांझी पत, जो है पूरा पत, पर, पर्वत, पूरा पहाड़ तोड़ सकता है, तो आप क्या एक छोटा सा काम नहीं कर सकते? थोड़ी सी कुछ किताबें तो पढ़नी है, किताबें पढ़ करके सिलेक्शन तो लेना है, ये तो आसान चीज है ना। पहाड़ तोड़ने को तो आप कोई नहीं कह रहा आपसे ना। चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। बिना कष्ट, बिना कष्ट या हानि के कोई भी कार्य सरलता से पूरा नहीं किया जा सकता। आज का निबंध आपके अंदर उत्साह, वाकई में उत्साह वाला निबंध है, उत्साह भर देगा आपके अंदर और आपको है ना मजबूर कर देगा अपने जीवन, अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर होने के लिए, अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ने के लिए। शुक्ल जी कहते हैं आगे कि बिना कष्ट और बिना हानि के कोई भी कार्य सरलता से पूरा नहीं होता, है ना। और ये वर्तमान भी कहता है, क्यों, क्या कहता है कि जो आज का जो कंपटीशन है वो कट थ्रो कंपटीशन है, कट थ्रो कंपटीशन, गला काट प्रतियोगिता चल रही है आज, है ना, गला काट प्रतियोगिता। तो इस प्रतियोगिता में अगर आपको भागीदारी लेना है और जीतना है, है ना, तो कष्ट सहन करने की आदत डाल लीजिए। अतः इस आधार पर उत्साह को तीन भागों में देखिए बांटा जा रहा है। शुक्ल जी कहते हैं कि उत्साह जो है इन तीन प्रकार के भागों में विभक्त है। किस प्रकार के भागों में? एक उत्साह देखने को मिलता है युद्धवीर में, किसमें? युद्धवीर में। और एक उत्साह देखने को मिलता है दानवीर में और एक दयावीर में। एक तरह से अगर देखा जाए तो युद्धवीर, दयावीर और दानवीर तीनों में ही उत्साह अपने चरम पर होता है, है ना। बिना उत्साह के ये तीनों अपना श्रेष्ठ कार्य नहीं कर सकते। आगे बताता हूं, युद्धवीर को प्रधान कहा जाता है, प्रधान कहा जाता है या प्राचीन माना जाता है युद्धवीर को। क्यों माना जाता है? क्योंकि सबसे ज्यादा उत्साह की आवश्यकता इसको होती है। क्यों होती है? क्योंकि युद्धवीर जो है ना, फल की चिंता किए बिना, फल की चिंता किए बिना कि युद्ध लड़ने जा रहा है उसका परिणाम क्या होगा, उस परिणाम की चिंता किए बिना वो अपना कार्य करता है, युद्ध लड़ता है। वहीं दानवीर, दानवीर अपने, अपने दान करने की प्रवृत्ति के चलते अपने जीवन में कई प्रकार के कष्टों को सहन करता है। जिस व्यक्ति में दान करने की प्रवृत्ति होती है वो भी किसी युद्धवीर से कम नहीं है, क्योंकि दान करने की प्रवृत्ति वाला व्यक्ति अपना सब कुछ दान कर देता है।
वो सब कुछ दान करने के कारण उसके स्वयं के जीवन में जिन कठिनाइयों का सामना उसको करना पड़ता है, वो कठिनाइयां वो कठिनाइयां भी उस दानवीर के उत्साह को हिला नहीं पाती है, तोड़ नहीं पाती है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर अच्छा और सच्चा उत्साह छुपा हुआ है। इसीलिए दानवीर को सच्चा उत्साही कहा गया है शुक्ल जी के इस निबंध के माध्यम से। वर्तमान अगर आईने में देखोगे आप तो आपको पता चलेगा कि अर्थ का त्याग करना है ना, अर्थ का त्याग करने करना तो दूर की बात है, उसका साहस जुटाना। कोई आपसे कह दे आपके पास जितना भी जितना भी अर्थ है, अर्थ मतलब पैसा है ना, जितनी भी धन है, धन दौलत, वो सब कुछ आप दान कर दीजिए, तो ये सोचना ही, करना तो बहुत दूर की बात है, सोचना ही आपको बहुत ज्यादा कष्ट में लगेगा, इतना साहस जुटा पाना है ना। तो अर्थ का त्याग करने का साहस और बिना और बिना अर्थ के मतलब धन के जो कष्ट उसको सहन करना होगा, ये बहुत ही मुश्किल होता है, बहुत ही मुश्किल कार्य होता है। इतने मुश्किल कार्य के लिए साहस जुटाना मतलब सच्चे साहसी का ही ये काम हो सकता है, सच्चे उत्साही का ये काम। क्लियर हो रहा ना? इसी प्रकार से अगर हम दानवीर की बात करें दोस्तों, देखिए दानवीर के बाद में, दानवीर के बाद नया दूसरा जो कोई स्थान आता है तो वो आता है दयावीर का। किसका? दयावीर का। दयावीर जो सभी के प्रति एक ही भाव रखता हो, एक ही दृष्टि रखता हो सभी के प्रति, चाहे उसे इस कार्य में हानि उठानी पड़े या लाभ उठाना पड़े, सबके प्रति एक दृष्टि है ना। इस प्रकार उपरोक्त तीनों वीरों के व्यक्तित्व में निहित गुण उन्हें सच्चा उत्साही बनाते हैं। तो देखिए शुक्ल जी ने बहुत ही अच्छे से यहां पर तीन वीरों के नाम से, तीन वीरों के माध्यम से उत्साह को, सच्चे उत्साह को समझाया है। और इन तीनों वीरों के उत्साह, तीनों वीरों के अंदर जो उत्साह है, इसी उत्साह के द्वारा श्रेष्ठ कार्य करना संभव हो पाता है। क्लियर है? तो कर्म के दृष्टिकोण से भी अगर देखा जाए, ध्यान दीजिएगा, कर्म के दृष्टिकोण से ये तो हो गया, शुक्ल जी ने तीन वीरों के बारे में बताया जिनमें उत्साह होता है, जो सच्चे उत्साही होते हैं। आगे बात कर रहे हैं कि अगर कर्म के दृष्टिकोण से देखें, कर्म के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो आनंद को फिर से हम तीन रूपों में देख सकते हैं। कौन कौन से तीन रूप? देख, ध्यान दीजिएगा, कर्म भावना से उत्पन्न आनंद, कर्म की भावना से उत्पन्न आनंद, कौन सा कार्य करना है, है ना, कार्य करने की जो भावना उत्पन्न होती है इंसान के अंदर, मनुष्य के अंदर, उस भावना से जो उसको आनंद प्राप्त हो रहा है, एक वो। दूसरा है कि फल की भावना से उत्पन्न होने वाला आनंद, फल की भावना से कि मैं ये कर्म करूंगा, है ना, मैं ये कर्म करूंगा तो मुझे ये फल मिलेगा। मिल्खा सिंह ने जब दौड़ लगाई थी, जब प्रारंभ की थी, तो किसका फल का क्या था उसको?
दूध का गिलास मिलेगा, है ना। तो उसने एक गिलास दूध के लिए काफी लंबी रनिंग और भागते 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 गोल्ड मेडल लेकर आ गया। समझ पा रहे हैं ना? तो क्या था? उत्साह था। कौन सा उत्साह छुपा होता उसके अंदर? फल भावना से उत्पन्न हुआ उत्साह। किसमें? मिल्खा सिंह में। ध्यान दीजिएगा, है ना। तो इसी प्रकार से, इसी प्रकार से आवश्यक नहीं है कि सिर्फ कर्म भावना बिना फल की इच्छा वाला उत्साह ही सच्चा उत्साह होगा, आवश्यक नहीं है। अगर अच्छा कर्म है आपका, अच्छा कर्म है तो उससे मिलने वाले फल के पीछे भी आपका सच्चा उत्साह हो सकता है, जैसे मिल्खा सिंह का दूध के गिलास के लिए भागना। समझ पा रहे हैं ना आप लोग, ठीक है ना। और तीसरा जो प्रकार इन्होंने बताया, जो तीसरा रूप बताया, वो बताया विषयांतर भावना से उत्पन्न आनंद। विषयांतर भावना से उत्पन्न आनंद, इसका अर्थ हो जाता है जिसमें कर्म और फल दोनों सम्मिलित हो, कर्म और फल दोनों सम्मिलित हो, अर्थात ये जब वो समग्र रूप में किसी का अध्ययन करता हो कि मुझे विश्लेषण करता हो, माफ कीजिएगा, विश्लेषण करता हो कि अगर मैं ये कार्य करता हूं मुझे ये फल मिलेगा, दोनों बातों को एक साथ सोच करके, और जब वो उस कार्य के लिए अंदर से ओतप्रोत होता है, आनंद से ओतप्रोत होता है, तो उसी आनंद को हम यहां पर विषयांतर भावना से उत्पन्न आनंद कहेंगे। Is it clear? तो तीनों पक्ष दोस्तों मैंने यहां पर, मैंने क्या शुक्ल जी ने समझाने का प्रयास किया है, है ना, मैंने सिर्फ उनको पढ़ के सुनाया है, मैंने कुछ नहीं किया। आगे इसी प्रकार शुक्ल जी के शुक्ल जी ने अपने निबंध उत्साह में यही बताने का प्रयास किया है कि उत्साही सभी मनुष्यों में, उत्साह जो है सभी मनुष्यों में पाया जाता है, चाहे वो कैसा भी हो। कोई खाने का उत्साही है, कोई सोने का उत्साही है, कोई आगे बढ़ने का उत्साही है, कोई चलने का नहीं बल्कि दौड़ने का उत्साही है। प्रत्येक मनुष्य में एक अलग स्तर का उत्साह पाया जाता है। प्रत्येक मनुष्य में कोई खाकर के आलसी फैलाकर सोने का उत्साही भी होता है, है ना। आप हम में से बहुत सारे लोग होते हैं, भाई मैं भी हूं, खाना खाने के बाद एक दो घंटा आराम मैं भी करता हूं, है ना। तो उत्साह है, सब में पाया जाता है, है ना। तो ऐसा जरूरी <laughs> नहीं है, ये हमारी पर्सनल थिंकिंग है, हालांकि वो एक अलग मैटर हो जाता है, लेकिन उत्साह की यहां पर बात आ रही है। तो उत्साह प्रत्येक मनुष्य में पाया जाता है, फिर वो चाहे नकारात्मक हो चाहे फिर वो सकारात्मक हो, प्रत्येक प्रकार का उत्साह होता है, ठीक है ना। तो चाहे युद्धवीर हो, दानवीर हो या फिर दयावीर हो, क्योंकि उत्साह के बिना मनुष्य का जीवन एक पत्थर के समान होता है। अगर उत्साह नहीं होगा, सोचिए ना, अगर उत्साह नहीं होगा, जब हम खाना खाते हैं, है ना, तो खाना खाने के बाद में हमें जिस आनंद की अनुभूति होती है, जब हम सोने की इच्छा जागृत होती है हमारे अंदर, है ना, आराम करने की इच्छा जागृत होती है, तो वहां पर भी तो एक उत्साह होता है ना।
और जब हम आज स्टडी करते हैं तो एग्जाम देंगे, अच्छे नंबरों की प्राप्ति होने का भी उत्साह होता है। ऐसा कोई कार्य है ही नहीं मनुष्य के जीवन में जिसके पीछे उत्साह ना छुपा हुआ। प्रत्येक कार्य में उत्साह छुपा हुआ होता है। तो शुक्ल जी ने भी वही बताने का प्रयास किया कि बिना उत्साह के मनुष्य का जीवन कैसा हो जाएगा, पत्थर के समान हो जाएगा। अगर उत्साह नहीं होगा मनुष्य में तो वो किसमें उत्साह नहीं होता बताइए? ऐसा कौन सा मनुष्य जिसमें उत्साह नहीं होता है? एक जो हॉस्पिटल में कोमा में होता है, है ना, जो व्यक्ति कोमा में होता है उसमें उत्साह नहीं होता, इसी कारण से ना वो हिलडुल पाता है ना कुछ भी नहीं कर पाता। समझ पा रहे हैं ना आप लोग ना? तो वो एक पत्थर के समान ही होता है। क्लियर है? तो उत्साह की भावना से ही बड़े बड़े कार्य बहुत ही सरलता और शीघ्रता के साथ पूरे किए जा सकते हैं। जैसे दशरथ मांझी ने इसी उत्साह के साथ में अकेले ने अपनी खुद की दम पर पूरा पहाड़ तोड़ दिया था, तोड़कर रास्ता निकाल दिया था। क्या था उसके अंदर? उत्साह छुपा हुआ था। क्लियर है? आज मेरे ख्याल से सुबह सुबह ये लेक्चर में थोड़ा सा आनंद तो आया होगा आप लोगों को, अंदर से है ना मोटिवेशन मिला होगा। चलिए, तो ये हमारा जो शुक्ल जी द्वारा रचित निबंध था ये होता है कंप्लीट। अब हम इसके कुछ प्रश्न, जो भी हमारे इस इकाई में जितने भी प्रश्न हैं उन प्रश्नों पर डिस्कस करते हैं। जैसा मैंने आपको प्रारंभ में बताया था कि प्रश्न पढ़ते ही आप लोग आंसर देंगे अगर आपने कहानी पूरी सुनी है तो, है ना। बीच में अगर आपने ज्वाइन किया है तो आ, मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर बीच में ज्वाइन किया है ना तो दोस्तों उंगली को बढ़ाइए और सीधा स्टार्टिंग में ले जाइए, शुरू से सुनिए इस लेक्चर को, बहुत आनंद आएगा। वाकई में आपका मोटिवेशन जो है ना हाई लेवल पर पहुंच जाएगा आज के सेशन को पूरा सुनने से, अर्थात शुक्ल जी के इस उत्साह निबंध को सुनने से। और उसके बाद में ये प्रश्न उत्तर भी आप आसानी से लगा पाएंगे, कोई समस्या नहीं आने वाली। देखिए पहला क्वेश्चन है आपके सामने, उत्साह रामचंद्र शुक्ल के कौन से निबंध संग्रह संग्रहण में से लिया गया है? उत्साह रामचंद्र शुक्ल के कौन से निबंध संग्रहण से लिया गया है? चार ऑप्शन दूंगा आपको। पहला मानसरोवर से, दूसरा चिंतामणि से, तीसरा क्रोध से, या कोई नहीं से। फटाक से बता दीजिए कौन सा था इसमें, ठीक है ना, क्लियर है? चिंतामणि। अगला प्रश्न है, उत्साह किस प्रकार का निबंध है? किस प्रकार का? चार ऑप्शन, ललित प्रकार का, वर्णनात्मक प्रकार का, मनोविकारात्मक प्रकार का, या फिर प्रेरक प्रकार का। कौन सा है? यहां पर ऑप्शन सा करेक्ट हो जाएगा, है ना, मनोविकारात्मक प्रकृति का है, मनोविकारात्मक प्रकृति का है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है, साहसपूर्ण आनंद की उमंग का क्या नाम है?
साहसपूर्ण ये सारे क्वेश्चन आपकी सीरीज में मिल जाएंगे, आपकी पुस्तक में मिल जाएंगे ना, यही प्रश्न मिल जाएंगे। लेकिन आ, कहीं पर कुछ होगा ना तो मैं आपको एक्सप्लेन भी करूंगा, क्योंकि कहानी के बाद प्रश्न आंसर लगाने का थोड़ा आनंद भी एक अलग ही होता है। चलिए, साहसपूर्ण आनंद की उमंग, साहसपूर्ण आनंद की जो उमंग होती है ना, उसका नाम क्या है? ऑप्शन दिए गए हैं, सुख है, दुख है, क्रोध या फिर उत्साह। क्या है बताइए? साहसपूर्ण आनंद, साहसपूर्ण आनंद की उमंग जो होती है उसका नाम क्या होता है? उत्साह होता है, उत्साह होता है, इसलिए ऑप्शन द करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न लेंगे। अगला प्रश्न है, उत्साह के कितने भेद होते हैं, मतलब उत्साह के कितने प्रकार बताए गए हैं शुक्ल जी के द्वारा? एक, दो, तीन या चार, कितने बताए गए हैं? अभी अभी तो डिस्कस किया हम लोगों ने, है ना। तीन, कौन कौन से? युद्धवीर, दानवीर और दयावीर। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न है, कौन सी भावना उत्साह उत्पन्न करती है? कौन सी भावना है जो उत्साह उत्पन्न करती है? जो लेक्चर देख रही है उस भावना की बात नहीं कर रहा हूं, उस भावना की बात कर रहा हूं जो शुक्ल जी ने अपने निबंध में छुपा के रखी हुई है, है ना। कौन सी भावना उत्साह उत्पन्न करती है? कर्म की भावना, धर्म की भावना, फल की भावना या सभी? जल्दी बताइए। मनुष्य के अंदर छुपी ऐसी कौन सी भावना है जो उसे उत्साहित बना देती है, उत्साही बना देती है, उत्साहित करती है? कर्म करने की भावना, फल की भावना, धर्म की भावना या सभी? ऑप्शन इसका द करेक्ट होना चाहिए, सभी है इसके अंदर, है ना, सभी होगा। क्योंकि कौन सी भावना उत्साह उत्पन्न करती है? नहीं, उस पर मत जाइएगा, राइट निशान हो गया ना, आ ठीक है, इट्स ओके. लेकिन अगर ये फल नहीं आता, फल का नहीं आता ना, तो आप यहां पर कर सकते थे। मैं इसी को तो राइट करवा रहा हूं, पुस्तक में बिल्कुल आपको ए पर ही राइट निशान मिलेगा, बिल्कुल राइट ए पर ही मिलेगा, है ना। लेकिन ध्यान दीजिएगा, यहां पर हमने जब निबंध को किया तो निबंध में क्या देखा था हमने? उत्साह की भावना भी तीन प्रकार से उत्पन्न होती है, कर्म के द्वारा, फल के द्वारा और विषयांतर के द्वारा। कर्म करने से भी उत्साह उत्पन्न होगा, फल से भी उत्साह उत्पन्न होगा और साथ ही साथ में विषयांतर के कारण भी उत्साह उत्पन्न होगा। कर्म और फल दोनों का जब विचार करके व्यक्ति अपना कार्य करेगा, है ना, उत्साहित होता है, तो वो उत्साह जो है विषयांतर उत्साह कहलाता है। इस कारण से तीनों हो सकते। तो अब यहां पर देखिए ऑप्शन में अगर ये सा फल नहीं होता, फल नहीं होता, ये खाने वाला फल <laughs> नहीं, मिलने वाला फल है, है ना, तो अगर ये फल नहीं होता तो एग्जैक्टली हमारा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाता। लेकिन चूंकि यहां पर फल दिया गया है तो यहां पर एक ऑप्शन होना चाहिए था आ और सा वाला। कौन सा? आ और आ और सा, सा वाला, तो हमारा ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाता।
ठीक है ना। इसलिए हमें मजबूर होकर इसमें धर्म को भी इंक्लूड करना पड़ेगा और सभी पर राइट मानना पड़ेगा। हालांकि इतना कंफ्यूज करने वाले एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आते, आप इतनी चिंता मत कीजिएगा ना। यहां से या तो फर्म, फल को हटा देंगे, है ना, फल को हटा देंगे, या फिर बा के स्थान पर, बा में जो धर्म लिखा हुआ है ना, धर्म के स्थान पर आ और सा दोनों कर देंगे और दा में सभी कर देंगे, ठीक है ना। कंफ्यूज मत होइएगा, इसी कारण से मैं आपको यह डिस्कस करवा रहा हूं। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, दुख के वर्ग में जो स्थान वह है, दुख के वर्ग में, दुख के वर्ग में जो स्थान वह है, डर है, वही स्थान आनंद वर्ग में क्या है? डॉट डॉट किसका है बताइएगा। दुख में भय का और आनंद में किसका होगा? सुख का होगा, साहस का होगा, शत्रु का होगा या पाप का होगा? <laughs> तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा, हंसने वाली बात थी, ऑप्शन ए से थे, है ना, उत्साह का होगा। क्लियर है ना, आनंद उत्साह, ठीक है। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, उत्साह की गिनती अच्छे और बुरे दोनों गुणों में की जाती है। उत्साह की गिनती अच्छे और बुरे दोनों गुणों में होती है। जी हाँ, शुरू से बोलते आ रहा हूं आप लोगों से, सकारात्मक उत्साह भी होता है, नकारात्मक उत्साह भी होता है। मतलब उल्टे काम करने का भी तो उत्साह रहता है व्यक्ति के अंदर, तभी तो उल्टे काम करता है वो, है ना। और अच्छे काम करने का उत्साह भी होता है, तभी तो आप हम जैसे लोग जो है अच्छे कार्य करने के लिए अग्रसर होते हैं, है ना। तो दोनों गुण होते हैं। तो ये कथन कैसा है, ये कथन कैसा, सही है गलत है बताइए, या थोड़ा बहुत सही है या थोड़ा बहुत गलत है, किस प्रकार का है? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल राइट है, है ना। अगला प्रश्न लेते हैं, साहसपूर्ण आनंद की उमंग का नाम क्या है? साहसपूर्ण आनंद की उमंग का नाम क्या है? बताने की आवश्यकता नहीं है, ऑप्शन बा करेक्ट हो जाएगा, साहस है। अगला प्रश्न है, सच्चे उत्साह में भावना प्रधान है, किसकी भावना प्रधान? कर्म की भावना है या जीत की भावना है या फल की भावना, या पर इनमें से सभी, या ये सभी, है ना। ये ऐसे इनमें से इस प्रकार के नहीं होगा, ये सभी, है ना, या उपरोक्त सभी, ठीक है ना। तो इसका ऑप्शन द करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी, अर्थात कि तीनों। कर्म की भावना भी प्रदान होती है, जीत की भावना भी होती है, फल की भावना भी होती है। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, कर्म में आनंद अनुभव करने वालों का नाम। कर्म में आनंद अनुभव करने वालों का नाम क्या होता है? कर्मण्य होगा, अकर्मण्य होगा, तटस्थ या फिर इनमें से कोई नहीं। दोस्तों ध्यान से समझिए प्रश्न को, क्या कह रहा है? कर्म में आनंद अनुभव करने वालों का नाम। जो व्यक्ति अपने काम में आनंद को अनुभूत करे, आनंद का अनुभव करे, उस व्यक्ति को हम क्या कहेंगे? अच्छा कर्म करने वाला कर्मण्य कहेंगे, इसलिए ऑप्शन अ करेक्ट हो जाएगा, है ना। अगला प्रश्न है, कर्म और फल की मिलीजुली अनुभूति क्या कहलाती है? कर्म और फल की मिलीजुली अनुभूति क्या कहलाती है? चार ऑप्शन, तटस्थता कहलाती है, मध्यस्थता, उत्साह या इनमें से कोई नहीं। एग्जैक्टली कर्म और फल की जो मिली मिली जुली अनुभूति है वो उत्साह कहलाती है। क्लियर। अगला प्रश्न, उत्साह की अभिव्यक्ति डॉट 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 किसमें होती है? जरा बताइएगा मुझे। क्या उद्योग की तत्परता में होती है, उद्योग की तत्परता में होती है या खेलने के समय होती है? उत्साह की अभिव्यक्ति, भाई उत्साह कब दिखता है? खेलते समय दिखता है क्या, या उद्योग की तत्परता? तो हालांकि देखिए थोड़ा सा टॉपिक से हट करके आया है उद्योग वाला, है ना, लेकिन हाँ भाई उद्योग में भी तो व्यक्ति कर्म करेगा ना। खेलते वक्त, खेलते वक्त उत्साह नहीं दिखेगा व्यक्ति में इतना, जितना कि उसको सही उत्साह कब अभिभूत होगा या दर्शित होगा, तो उद्योग की तत्परता में होगा, उद्योग की तत्परता में होगा। ठीक है ना। अगला प्रश्न लेंगे। अगला प्रश्न है, उत्साह निबंध के लेखक कौन है? ठीक है ना, बताने की जरूरत पड़ेगी क्या? अगला प्रश्न है, उत्साह गद्य की कौन सी विधा है? यह अच्छा प्रश्न है। उत्साह गद्य की कौन सी विधा है? अरे भाई जो उत्साह जो आप पढ़ रहे थे इतनी देर से वो क्या है? कहानी है, नाटक है, उपन्यास है या निबंध है? क्या था? निबंध है ना। तो गद्य की कौन सी विधा हो जाएगी? निबंध हो जाएगी, है ना। यात्रा संस्मरण, एकांकी, कहानी या निबंध। एग्जैक्टली ऑप्शन दा हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट एंड लास्ट प्रश्न लेंगे, उत्साह नामक निबंध किस संग्रह से लिया गया है? पहला प्रश्न पढ़ा था आपने, सबसे पहला प्रश्न, और उसके बाद सबसे लास्ट वाला प्रश्न देख लीजिए, दोनों मैच हो रहे हैं। उत्साह नामक निबंध किस संग्रह से लिया गया है? चिंतामणि भाग एक से लिया गया था क्या? चिंतामणि के भाग दो से, भाग तीन से या भाग चार से? हम्म, अगर शुरू से आप मेरे साथ में हैं तो उन बच्चों ने तो अभी कमेंट में आप आ, लिख भी दिया होगा, है ना, चिंतामणि के भाग एक से। क्लियर है? तो इस तरह से हमारा आज का पार्ट भी कंप्लीट हो जाता है। अगला पार्ट होगा, अगला भाग होगा हमारा, जिसमें हम बात करेंगे भारत एक है। भारत एक है किसके द्वारा रचित है? रामधारी सिंह दिनकर के द्वारा, जिसमें हमें रामधारी सिंह दिनकर का परिचय भी देखना है, है ना, और साथ साथ में इस जो है इनका जो रचना है भारत एक है, इस पर भी हम पूरा फोकस करेंगे। क्लियर दोस्तों? तो इसमें ही हमें भारत की संस्कृति की झलक परिलक्षित होगी, इसमें हमें भारत की संस्कृति देखने को मिलेगी। मिलेंगे अगले सेशन में।
तो उम्मीद करूँ करता हूं कि आज का जो सेशन रहा है आपका उत्साह निबंध वाला, इससे काफी आप उत्साहित भी हुए होंगे, है ना। और यार दोस्तों देखिए, अगर आप लोग छात्र हैं तो समझ जाइए कि हर किसी को छात्र होने का मौका नहीं मिलता इस दुनिया में। ऐसे बहुत से लोग हैं जो तरसते हैं स्टडी करने के लिए, लेकिन नहीं कर पाते। हर किसी को ये सुनहरा मौका नहीं मिलता है स्टडी करने का, अध्ययन करने का, छात्र जीवन व्यतीत करने का। आप लोगों को मिला है ना, तो इसका सदुपयोग कीजिए यार। मैं ये थोड़ी ना बोल रहा हूँ कि मैं अपने लालच से नहीं बोल रहा हूँ कि आप मेरे पास पढ़िए, आप मेरे चैनल फॉलो कीजिए वगैरह वगैरह, ये सारी बकवास मैं नहीं कर रहा हूँ। मैं सिर्फ इतना बोलना चाहता हूँ अपनी जिम्मेदारी से, क्योंकि मैं एक टीचर हूँ, एक शिक्षक हूँ, इस कारण से मैं आप लोगों से इतना ही बोलूँगा अपनी पूरी जिम्मेदारी से कि अगर आपको ये मौका मिला है अपने जीवन में छात्र बनने का और छात्र जीवन के साथ ही साथ में अपनी प्रतिभा को उकेरने का, तो दोस्तों पूरा अपनी पूरी ताकत, पूरी हिम्मत इसी कार्य में लगा दीजिए। कुछ समय है आपके पास, ये कोई चार पांच साल मिलते हैं यार, क्यों बर्बाद करना है इसमें, है ना। तो बर्बाद समय को बर्बाद ना करें और पूरी ईमानदारी, पूरी पूरी मेहनत झोंक दो यार। किस चीज का इंतजार कर रहे हो आप? कोई चमत्कार नहीं होने वाला आपके जीवन में। आपके जीवन में चमत्कार आप स्वयं कर सकते हो, किसी और की औकात नहीं है कि आपके जीवन में वो आकर चमत्कार कर दे, है ना। तो किसी का इंतजार, किसी के इंतजार में प्लीज मत बैठिए। जो करना है ना कर मारिए, करिए शुरू, सोचिए, अपना लक्ष्य बनाइए। अगर आपने अभी तक अपना लक्ष्य डिसाइड नहीं किया है ना, तो आप सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि या तो आपको छात्र नहीं होना था, और अगर आप छात्र हैं, स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट मतलब कि दुनिया का भविष्य हो आप लोग, हल्के में मत लेना अपने आप को ना। तो अगर आप स्टूडेंट हैं तो अब आप अगर अभी तक भी आपने कोई लक्ष्य निर्धारित नहीं किया है, फ़र्स्ट ईयर में हो, बहुत अच्छा मौका है, बहुत अच्छा समय है, भेटिए, सोचिए और एक लक्ष्य निर्धारित कर लीजिए और चल पड़िए बिल्कुल कमंडल लेकर के उस लक्ष्य के पीछे पीछे, छोड़िए मत उसको, और एक दिन वो आपको जरूर प्राप्त हो। जितनी औकात है इतना बड़ा लक्ष्य डिसाइड करो ना, छोटा मोटा मत करना। जितनी औकात, औकात से भी पार जाकर के अपना लक्ष्य निर्धारित करना होगा, पक्का होगा। चलिए मिलेंगे अगले सेशन दोस्तों, तब तक आप सभी का धन्यवाद कि आप एंड तक बने रहे और मेरी सारी बकवास आप सुनते रहे, बर्दाश्त करते रहे। सहनशील जो आपकी सहनशीलता है उसकी भी मैं वाकई में तारीफ करता हूं कि आप लोगों ने काफी सुना, मुझे काफी बर्दाश्त किया। मिलेंगे अगले सेशन में इसी प्रकार से मॉर्निंग मॉर्निंग में भारत एक है निबंध के साथ में, भारत एक है संस्कृति को समझेंगे, अनेकता में एकता का दर्शन हमें अगले पार्ट में होगा दिनकर साहब के साथ में। क्लियर है? धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू.